DCA course क्या होता है? DCA के बाद जोग कहां मिलेगी? योग गिता कितनी होनी चाहिए? सिलेवस क्या होगा? जोग प्रफाइल क्या होगी? सेलरी कितनी होगी? फीस कितनी होगी? DCA कितने महिने का course होता है? आज कि इस वीडियो में फुल जानकारी आपको देंगे तो वीडियो में बने रहिए अन्त तक चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि DCA course क्या होता है? DCA को Diploma in Computer Application भी कहा जाता है Diploma in Computer Application एक Best Job Oriented Course है जिसको करने के वाद आपको जोब आसानी से मिल जाती है DCA course में आप बहुत सारी चीजे सीख सकते हैं ये एक Diploma course है अगर आपने अभी अभी दस्वी पास की है या आप बारवी कर रहे हैं या कर चुके हैं या फिर आप graduation कर रहे हैं या कर चुके हैं तो आप इस course को कर सकते हैं चलिए अब आपको हम बताते हैं DCA में Slaves कौन-कौन से होते हैं DCA course में Slaves कौन-कौन से होते हैं Introduce of Computer Computer Fundamentals Full MS Office जिसमें MS Word, Excel और MS Access होता है MS DOS सिखा जाएगा Internet सिखा जाएगा और Multimedia, Photoshop, Page Maker सिखा जाएगा CorelDraw, HTML, Tele, ERP9 और E-Business सिखा जाएगा चलिए आपको बताते हैं DCA कितने मन्त का होता है DCA 6 मन्त का होता है और DCA 12 मन्त का होता है आपको 6 मन्त वाला DCA करना है अब आपको बताते हैं DCA की फीस कितनी होती है DCA की फीस 6 मन्त वाला जो कोर्स होता है वो लगवग उसमें फीस 6,000 से 7,000 रुपे पड़ती है अगर आप 12 मन्त वाला करेंगे तो उसमें 10 से 15,000 रुपे फीस होती है दोस्तों DCA कोर्स करने के बाद आप कम्पूटर ओपरेटर के रूप में काम कर सकते हैं डेटा एंट्री के रूप में काम कर सकते हैं एकाउंटेंट के रूप में काम कर सकते हैं या फिर आप बेब डिजाइनर भी बन सकते हैं या फिर आप घर पे ऑनलाइन वर्क भी कर सकते हैं से फ्रेलाइंसर हो गया फाइवर हो गया इस इन वेबसाइट पर आप कर सकते हैं डीसी कोर्स करने के बाद आपको सेलरी कितनी मिलेगी अगर आप किसी कंपनी में जोब कर चुके हैं एक दो साल का एक्सपिरियंस हो चुका है तो आपको 10-50,000 तक की सेलरी मिल जाएगी अगर को हर इस्टूडेंट को करना चाहिए अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए